हमारी भाशा बच्चों, हम अपने मन की बात कई तरह से दूसरों को बताते हैं. भाशा ही वह साधन है, जिसके द्वारा हम यहे कर पाते हैं. जर्ण सोचो, यदि भाशा नहीं होती, तो हम अपने मन की बात दूसरों को कैसे बताते? आओ, पाट सुनकर जानो की भाशा क्या है और इसके कितने रूप है इन चित्रों को ध्यान से देखिए पहले चित्र में कुत्ता बहुं-बहुं करके अमित को कुछ समझाने की कोशिश कर रहा है लेकिन अमित समझ नहीं पा रहा है दूसरे चित्र में भी तोता बोल कर कुछ कहना चाह रहा है पर बच्चे समझ नहीं पा रहे है क्योंकि कुत्ता और तोता बोल नहीं सकते इनकी कोई भाशा नहीं है अब देखिए भाईया, मुझे कोई नया खिलोना दिखाईए देखिए यह गुडिया बहुत सुन्दर है इसे पैक कर दीजिए इस चित्र में दुकांदार और रिया की बातचीत हम आसानी से समझ पा रहे हैं भाशा की द्वारा हम बोल कर अपने मन की बात दूसरों तक पहुँचा सकते हैं और दूसरों की बात सुनकर समझ पाते हैं विचारों का आदान प्रदान ही भाशा कहलाता है भाशा की रूप अब इन चित्रों को देखिए कि इनमें क्या हो रहा है मा बेटी को पढ़ा रही है और बेटी सुनकर समझ रही है यह भाशा का मौखिक रूप है, यानि जब हम अपनी बात बोल कर कहती है नितिन पत्र लिख रहा है और उसका मित्र उसे पढ़ कर समझ रहा है यह भाशा का लिखित रूप है, यानि जब हम लिख कर अपनी बात कहती है पशुपक्षियों की बोलिया बच्चो यह सच है कि पशु पक्षी हमारी तरह बोल नहीं सकते, वे हमारी तरह लिख भी नहीं सकते, परंतु उनकी भी एक बोली होती है, जिसके द्वारा वे आपस में बातें करते हैं आये जाने कौन कैसे बोलता है? कोयल कूकना, मेधक तर्राना, हाथी चिंगाणना, बगरी मिमियाना, शेर दाहाणना, चिड्या चेह चहाना, घोडा हिनहिनाना, कबूतर गुटरगूं करना, बिल्ली म्याउं म्याउं करना, कहवा काउं काउं करना, अब तक हमने सीखा, बोलकर अपने मन की बात दूसरों तक पहुचाना और दूसरों की बात सुन कर समझना ही भाषा है, भाषा के दो रूप है, मौखिक और लिखित, पशुपक्षियों की भी अपनी बोली होती है,